हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Saurav Classes. आज मैं B.A Sem-4 के सब्जेक्ट कोड Cc-9 से एक काफ़ी महत्वपूर्ण विषय अकबर के समय के विद्रोह लेकर उपस्थित हुआ हूँ। तो चलिए बिना समय गवाए इस विषय को प्रारंभ करते हैं। अकबर के समय के विद्रोह। तो सबसे पहले जो विद्रोह की चर्चा करेंगे वो है उज़्बेकों के विद्रोह, उज़्बेक वर्ग के द्वारा किए गए विद्रोह को। तो अकबर के पुराने अमीरों में एक शक्तिशाली वर्ग उज़्बेक अमीरों का था। जौनपुर का सूबेदार खानम खां, उसका भाई बहादुर खां और चाचा इब्राहिम खां, अवध का सूबेदार खाने आलम और मालवा के सूबेदार अब्दुल्ला खां इसके महत्वपूर्ण नेता थे। वे सभी महत्वाकांक्षी और स्वतंत्र प्रकृति के थे। सत्ता को अपने हाथ में केंद्रित करने के करने की अकबर की नीति उन्हें पसंद न थी। पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी से पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी के मध्य उज़्बेकों ने अकबर को तंग किया, परंतु अंत में वे परास्त हुए। दूसरा जो वर्ग है वो है मिर्जा वर्ग। अकबर ने अकबर के विभिन्न संबंधियों और मिर्जा वर्ग के व्यक्तियों ने भी प्रायः उसी समय विद्रोह किया जब उज़्बेकों ने विद्रोह किया। इब्राहिम मिर्ज़ा, मोहम्मद हुसैन मिर्ज़ा, मसूद हुसैन मिर्ज़ा, सिकंदर मिर्ज़ा और महमूद मिर्ज़ा अकबर के रक्त संबंधी थे और शाही वंश के सदस्य होने के नाते अधिक सम्मान और पद की आकांक्षा करते थे। मुनिम खां ने उन्हें मालवा की ओर भगा दिया और वहां से वे गुजरात भाग गए। वे वहां समय-समय पर उपद्रव करते रहे। अकबर ने गुजरात पर दोबारा आक्रमण कर पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में उनकी शक्ति का दमन किया। अब हम देखेंगे बंगाल और बिहार के विद्रोहों को। तो बंगाल और बिहार में पंद्रह सौ अस्सी में विद्रोह हुआ। बंगाल में बाबा खां काश काकशल ने और बिहार में मोहम्मद मासूम काबुली तथा अरब बहादुर ने विद्रोहियों का नेतृत्व किया। संपूर्ण बिहार और बंगाल विद्रोहियों के हाथों में चला गया। अकबर ने राजा टोडरमल को इस विद्रोह को दबाने के लिए भेजा और उसने बड़ी नीति और बहादुरी से पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी तक इस विद्रोह को समाप्त कर दिया। अब अंतिम जो है वो है हमारा शहज़ादा सलीम का विद्रोह, जो आगे चलकर जहांगीर कहलाया। तो अकबर के अंतिम दिनों में गद्दी का उत्तराधिकारी शहज़ादा सलीम ने अपने पिता के विरुद्ध विद्रोह किया। पंद्रह सौ निन्यानवे में वह बिना आज्ञा के अजमेर से इलाहाबाद चला गया। वहाँ उसने एक स्वतंत्र शासक की तरह व्यवहार करना आरंभ कर दिया।
अकबर इस समय असीरगढ़ के किले में, के घेरे में व्यस्त था। 1602 ईस्वी में जब अकबर अपनी राजधानी वापस आया, तब उसने उसे समझाने का प्रयत्न किया और इसी हेतु अपने मित्र अबुल फजल को दक्षिण से बुलाया। परंतु सलीम के इशारे पर ओरछा के बुंदेला सरदार वीर सिंह देव ने मार्ग में अबुल फजल की हत्या कर दी, जिससे अकबर बहुत दुखी और क्रोधित हुआ। उस अवसर पर सलीमा बेगम ने इलाहाबाद जाकर सलीम को समझाया। सलीम ने आगरा आकर 1603 में अपने पिता से माफ़ी मांग ली और अकबर ने उसे माफ़ कर दिया। अकबर ने उसे मेवाड़ को जीतने के लिए भेजा, किंतु वह फिर अकबर की आज्ञा का उल्लंघन करके इलाहाबाद पहुँच गया। 1604 ईस्वी में उसने फिर आगरा आकर क्षमा मांग ली तथा एक बार अकबर ने एक बार फिर उसे क्षमा कर दिया। इसके पश्चात सलीम ने कभी विद्रोह नहीं किया। इस प्रकार से हम देखते हैं कि अकबर के काल में कुल ये विद्रोह हुए और इन विद्रोहों को उसने बड़ी आसानी से समाप्त किया। तो आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।